Hello everyone, welcome to the TopBoardAcademy. I am Manu Kumar and आज हम बात करेंगे Exercise 1.2 के क्वेश्चंस के बारे में। Exercise 1.2 REAL NUMBERS की। ओके, Exercise 1.1 एंड जो REAL NUMBER का INTRODUCTION था वो हमने उसके बाद इससे पिछले वाले वीडियोस में की थी। तो अगर आपने वो वीडियोस देखी है तो वेल एंड गुड, आ जाओ हम Exercise 1.2 के क्वेश्चंस करते हैं। अगर जिसने नहीं देखी है तो उनके लिए हमने प्रीवियस वीडियोस का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो वहाँ जाके उन वीडियोस को आप देख सकते हैं। ओके, तो बात करते हैं Exercise 1.2 की। तो Exercise 1.2 में मैंने, अ, एक प्रॉपर्टी डिस्कस की थी पहले से ही कि फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अरिथमेटिक, तो उसका एक थर्ड यूज था जिसमें मैंने बोला था कि इसका जो एप्लीकेशन है वो है टू प्रूव इरेशनलिटी। जो इरेशनल नंबर्स होते हैं हमें उनको प्रूव करके बताना है कि ये इरेशनल है तो क्यों है। ओके, तो उसी पे बेस्ड सारे क्वेश्चंस हमारे यहाँ पे Exercise 1.2 में रहने वाले हैं और ये क्वेश्चन 100% आपके एग्जाम में आते हैं। सो इनको अच्छे से करना, अच्छे से समझना, कोई डाउट रह जाए तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, ठीक है। सो हमारा Exercise 1.2 का सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है prove that under root five is irrational number. Okay, so अगर इसको हमें इरेशनल प्रूव करना है ना, तो हमें इसमें क्या करना होगा, इसका कॉन्ट्राडिक्शन एज्यूम करना होगा। कॉन्ट्राडिक्शन कैसे, कि हमें एज्यूम करना है कि ये इरेशनल ना होके क्या है, रेशनल नंबर है, ठीक है। तो देखो इसको कैसे करेंगे, let us assume that under root 5 is a rational, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, जो इरेशनल बोला गया है तो उसको हम क्या बोलेंगे कि ये एक रेशनल नंबर है। अब रेशनल नंबर की डेफिनेशन से हम क्या कह सकते हैं, we can say that under root 5 equals to p upon q, where p and q are co-primes. Co-primes समझते हो ना, co-primes क्या होते हैं, and q should not be equal to 0. Okay, ये रेशनल नंबर की डेफिनेशन है और ये रेशनल नंबर की कंडीशन है। रेशनल नंबर की डेफिनेशन हमें पता है कि किसी भी नंबर को अगर हम p अपॉन q के फॉर्म में लिखते हैं तो उसको हम बोलते हैं रेशनल नंबर, जहाँ पे q जो है डिनोमिनेटर जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने लिखा है coprimes, so p and q integer तो है लेकिन उसके साथ कोप्राइम्स भी है। कोप्राइम्स मतलब क्या कि इन दोनों के बीच में कुछ भी कॉमन नहीं होगा, जैसे p और q का कोई भी फैक्टर कॉमन नहीं होगा एक्सेप्ट 1। ओके, सो देखो अब इसके बाद हमें क्या करना है, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है। तो क्रॉस मल्टीप्लाई कैसे करेंगे, under root five into Q equals to P, ये आ जाएगा, ठीक है। ये क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद आ गया। अब इसके बाद हमें क्या करना है, इसका स्क्वायर करना है। ऑन स्क्वायरिंग बोथ दी साइड्स, तो देखो दोनों साइड्स का हम क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे। स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, देखो under root five Q whole square और इधर पी स्क्वायर, ठीक है। सो यहाँ से अगर इसको ओपन करें तो five Q square equals to P square, ये बन जाता है हमारा यहाँ तक five Q square equals to P square. So देखो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं इस इक्वेशन से, इसको मैं इक्वेशन नंबर वन बोल देता हूँ। यहाँ पे ऐसे करके थोड़ा सा डिस्टेंस पे हम ऐसे करके बनाते हैं तो इसको बोलते हैं equation number one. Okay, so equation number one से हम क्या बोल सकते हैं कि जो पी स्क्वायर है वो फाइव से डिवाइड होता है, जो पी स्क्वायर है वो फाइव से डिवाइड होता है, तो क्या पी भी फाइव से डिवाइड होगा? जैसे ट्वेंटी फाइव जो होता है, फाइव का स्क्वायर है ना ट्वेंटी फाइव, तो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव जो है वो फाइव से डिवाइड होता है, ठीक है। तो क्या फाइव भी फाइव से डिवाइड होता है? ऑब्वियसली ट्वेंटी फाइव जो है वो फाइव से डिवाइड होगा तो फाइव भी तो फाइव से डिवाइड होगा, है ना। सो यहाँ पे ये हम बोल सकते हैं दस P square is divisible by five, hence P is also divisible by divisible by five. तो देखो यहाँ पे पी स्क्वायर जो है अगर फाइव से डिवाइड होगा तो पी भी जो है वो फाइव से डिवाइड हो जाएगा, है ना, ऐसा ही होता है, है ना। ट्वेंटी फाइव को अगर फाइव से डिवाइड करते हो तो ट्वेंटी फाइव क्या है, फाइव का स्क्वायर है, तो फाइव जो है वो भी तो फाइव से डिवाइड हो जाएगा। तो ये चीज़ यहाँ पे होती है, ठीक है। अब यहाँ पे हमें एक अजम्पशन फिर से करना होता है, लेट अस अज्यूम, इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है। हाँ, ये जो लाइन में बनाता हूँ ये स्पेस नहीं होता है नीचे, इसलिए बनाता हूँ, लेकिन तुम्हें तुम्हारी जो बोर्ड के एग्जाम की जो, अ, कॉपीज़ होती है जहाँ पे तुम आंसर राइट करते हो तो उसमें तुम्हें इस तरीके से लाइंस नहीं बनानी है, उसको ऐसे सीक्वेंस में वन बाय वन लाइंस में लिखना है, ठीक है। ऐसे नहीं करना है, वहाँ पे पार्टीशंस नहीं करने, ठीक है। सो देखो also divisible by five, P is, uh, P square is divisible by five, hence P is also divisible by five. Okay, so now let us assume, let us assume p equals to five k, ठीक है, p equals to five k, ऐसा हम यहाँ पे assume कर लेते हैं for any value of, for a natural number k, ठीक है। ऐसा हम कंसिडर कर लेते हैं कि जो p है वो फाइव के है। तो अब यहाँ से देखो on substituting Value of 5 in equation 1, okay, uh, sorry, value of p, value of p in equation 1। Equation 1 कहाँ पे है, ये रही। तो five q square equals to क्या होता है, p square. So five q square equals to, uh, five k whole square, ठीक है। P की जगह रखना है तो P की जगह रखोगे तो फाइव के जो है ना उसका भी क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। सो यहाँ पे five q square equals to twenty five k square. So यहाँ से अगर मैं देखूँ, देखो 5 है यहाँ पे 25 है, तो ये 5 यहाँ आके इसको डिवाइड कर देगा, तो q square equals to twenty five upon five into k square. तो यहाँ से क्या बोल सकते हो कि क्यू स्क्वायर जो है वो फाइव के स्क्वायर के इक्वल होगा। बोलो ऐसे समझ में आया, q square equals to five k square, है ना, ये चीज़ आ गई। अब इसको हम बोलते हैं इक्वेशन नंबर 2, चाहो तो लिख लो चाहो तो ना लिखो, क्योंकि यहाँ से हमारा जो आंसर है वो आना स्टार्ट हो जाएगा। देखो q square equals to five k square, तो फिर यहाँ से हमने जैसे ये वाली डेफिनेशन बोली, ये वाली लैंग्वेज बोली थी कि पी स्क्वायर जो है 5 से डिवाइड होता है, तो पी जो है वो भी 5 से डिवाइड होगा। तो यहाँ से देखो जो क्यू स्क्वायर है ना वो 5 से डिवाइड होगा, है ना। Here q square is divisible by 5, so, uh, q is also, q is also divisible by 5, q is also divisible by 5। तो देखो अभी हमने कहा था कि p and q जो है ना वो को प्राइम्स होने चाहिए, लेकिन यहाँ पे देखो क्या हुआ, जो p है उसका एक फैक्टर 5 है और यहाँ पे जो q है उसका भी एक फैक्टर क्या है 5। तो दोनों के फैक्टर मैंने क्या कहा था कि दोनों का कोई सा भी ऐसा फैक्टर कॉमन नहीं होना चाहिए 1 के अलावा, एक्सेप्ट 1। लेकिन यहाँ पे तो 5 जो है दोनों में कॉमन आ रहा है। ओके, सो हम यहाँ पे यहाँ से क्या बोल सकते हैं, hence, uh, therefore, therefore P and Q are not coprimes. P and Q are not coprimes. क्यों कोप्राइम्स नहीं है? क्योंकि देखो इनके फैक्टर में 5 आ रहा है जबकि 5 नहीं आना चाहिए। ओनली, ओनली एक फैक्टर जो है ना वो कॉमन आना चाहिए जो होता है 1, एक्सेप्ट 1, वहाँ पे कुछ भी कॉमन नहीं होना चाहिए। बट यहाँ पे देखो P जो है वो 5 से डिवाइड होता है और Q जो है वो भी 5 से डिवाइड होता है, मतलब दोनों में ही एक कॉमन फैक्टर आ गया 5। तो इसलिए हम क्या बोलेंगे कि P and Q जो है वो कोप्राइम्स नहीं है। अगर ये कोप्राइम्स नहीं है तो हमने जो ये अज्यूम किया था वो सब क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। Hence our assumption is therefore P and Q are not coprimes and our assumption is wrong. Our assumption is wrong, hence under root 5 is an irrational number. Hence under root 5 is an irrational number. ये है इस क्वेश्चन का कंप्लीट सॉल्यूशन। एग्जैक्ट ऐसे ही आपको लिखना होता है वहाँ पे, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप अगर आप सॉल्यूशन करते हो तो आपको फुल मार्क्स मिलते हैं। अगर आप यहाँ पे बीच में कोई स्टेप मिस करते हो या फिर कोई भी मिस्टेक करते हो तो उसमें आपके मार्क्स कट जाएंगे, ठीक है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, है ना। और इस क्वेश्चन की लैंग्वेज जो है ना वो यही रहने वाली है, बट यहाँ पे जैसे अंडर रूट फाइव है तो उसकी जगह कहीं पे कर देंगे अंडर रूट थ्री, कहीं पे कर देंगे अंडर रूट टू, कहीं पे कर देंगे अंडर रूट सेवन, ठीक है। इस तरीके से कुछ भी नंबर दे देंगे और उसको बोलेंगे क्या कि ये इरेशनल है तो प्रूव करके बताओ, ठीक है। तो ये पूरी लैंग्वेज जो है ना यहाँ से लेके यहाँ तक सेम ही रहने वाली है, बस वहाँ पे हम क्या कर देंगे, जहाँ पे रूट फाइव था उसको इस इन नंबर से क्या कर देंगे, रिप्लेस कर देंगे। बाकी सारी डेफिनेशन जो है वो सेम ही रहने वाली है, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन नंबर वन आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ तक ये इसका कंप्लीट सॉल्यूशन होता है। अब हम देखते हैं इससे और जो क्वेश्चन बनते हैं वो, ओके। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सो, अभी हमने क्वेश्चन नंबर वन का तो कर दिया मोए मोए, अब आ जाओ हम इस क्वेश्चन नंबर टू का भी करते हैं मोए मोए, ओके। सो देखो हमारे पास क्वेश्चन नंबर टू है, prove that three plus two under root five is irrational. तो अभी जैसे मैंने बताया कि ये भी एक इरेशनल नंबर है, तो इसको हमें क्या करना है, इरेशनल प्रूव करना है। तो इरेशनल प्रूव करने के लिए मैंने क्या कहा कि जो भी, अ, इरेशनल नंबर तुम्हें गिवन है उसको तुम क्या मान लो, रैशनल नंबर। तो कंसिडर कर लो कि ये जो है ये क्या है, एक रैशनल नंबर है। सो इसमें भी सेम प्रोसेस रहने वाली है। Let us assume that three plus two under root five is a rational, ठीक है। यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, सेम प्रोसेस रहेगी। और एक अच्छी बात ये है Exercise 1.2 में कि इसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सब की लैंग्वेज लगभग सेम है, ठीक है। तो यहाँ पे ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, हम कंफ्यूज होंगे भी नहीं क्योंकि सब में सेम प्रोसेस रहने वाली है। तो एक दो बार अच्छे से अगर हम प्रैक्टिस कर लेंगे तो हमारे, अ, इस Exercise 1.2 के मार्क्स कहीं पे भी नहीं जाएंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमने अज्यूम किया कि three plus two under root five जो है वो क्या है, एक रैशनल नंबर है। तो फ्रॉम the rational number की definition we can say, we can say that 3 plus 2 under root 5 equals to p upon q. Same जैसे पिछले क्वेश्चन में किया था वैसे ही, where p and q are, p and q are co-primes, and q should not be equal to zero. ये रेशनल नंबर के डेफिनेशन से हमने लिखा है, है ना, ठीक है, जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने समझा था वैसे ही। तो यहाँ पे three plus two under root five equals to p upon q, where p and q are coprimes and q is not equals to zero. Okay, so अगर ऐसा है तो देखो इस इक्वेशन को थोड़ा सा हम अगर सोल्व करें तो क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं कि two under root five equals to p upon q minus three. कैसे, जो यहाँ पे थ्री प्लस में था इस थ्री को मैंने इस साइड सेंड किया है, ट्रांसफर कर दिया इस साइड, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा p upon q minus three, क्योंकि इधर प्लस था तो इधर जाके क्या हो जाएगा ये माइनस। ठीक है, अब यहाँ पे देखो, आ, टू को जो है ना, ये टू जो है यहाँ पे मल्टीप्लाई में है, क्या मैं इसको इधर जाऊँ, इधर सेंड कर दूँ, तो इधर सेंड करूँगा तो किसमें आ जाएगा ये डिवाइड में, तो one upon two p upon q minus three. ठीक है, इस तरीके से मैं इस इक्वेशन को बना सकता हूँ। तो यहाँ तक समझ में आया। यहाँ पे मैंने क्या किया कि जो यहाँ पे थ्री प्लस में था उसको इधर सेंड किया तो ये माइनस में आ गया। यहाँ पे टू जो है वो रूट फाइव के साथ क्या है मल्टीप्लाई में है, तो मैंने रूट फाइव को तो यहाँ पे रखा और टू जो था इसको इधर सेंड किया तो ये इधर किस में आ गया डिवाइड में आ गया। ठीक है, तो ये वाली इक्वेशन आई होप समझ में आ गई होगी। अब देखो इसके बाद हमें क्या बोलना है, यहाँ पे p upon q minus three, integer में से इंटीजर माइनस करोगे तो कोई इंटीजर ही आएगा। ठीक है, उसको अगर वन बाई टू से डिवाइड करोगे तो वो आपका एक रेशनल नंबर रहेगा। ठीक है, कुल मिला के ये क्या है आपका एक रेशनल नंबर है। और ये रूट फाइव जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने प्रूव किया था, रूट फाइव क्या था हमारा इरेशनल नंबर था। तो अब बताओ क्या एक इरेशनल, इरेशनल नंबर एक रेशनल नंबर के इक्वल हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। ठीक है, तो रेशनल रेशनल के इक्वल हो सकता है, इरेशनल इरेशनल के इक्वल हो सकता है, बट एक रेशनल नंबर और एक इरेशनल नंबर कभी भी इक्वल नहीं हो सकते। ठीक है, इनका आपस में मोए मोए नहीं हो सकता। ओके, सो हम क्या करते हैं यहाँ पे एक चीज हम बोलेंगे, here p upon q are, uh, is are integers, sorry p upon q नहीं, p and q, here p and q are integers, so 1 upon 2 p upon q minus 3 is a rational number. बोलो ये इंटीजर्स हैं तो ये भी एक रेशनल नंबर होगा और इसको वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दो तब, तब भी ये क्या रह-, रहने वाला है, रेशनल नंबर रहने वाला है। ठीक है, तो ये कुल मिला के ये वाली टर्म जो है ये क्या है, एक रेशनल नंबर है, तो ये वाली भी रेशनल होनी चाहिए, बट यहाँ तो क्या है अंडर रूट फाइव है जो कि इरेशनल नंबर होता है। सो हम यहाँ से क्या बोलेंगे, but under root five is an irrational number irrational number, therefore our assumption is wrong. Wrong क्यों हो गया? क्योंकि ये दोनों इक्वल हो ही नहीं सकते। जब इक्वल हो ही नहीं सकते तो हमने जो कंसिडर किया है वो रॉन्ग हो गया, है ना। So our assumption is therefore, therefore our assumption is, is wrong. ठीक है, हमारी अजम्पशन क्या है यहाँ पे, रॉन्ग। ओके, तो अब देखो इसका थोड़ा सा पार्ट रहेगा जिसको मैं यहाँ पे कर देता हूँ, बट हमेशा मैं बोलता हूँ कि इसको यहाँ पे ऐसे नहीं करना है, वन बाय वन सीक्वेंस में ही करना है। ठीक है, तो इसका जो थोड़ा सा पार्ट रह गया उसको मैं वहाँ पे सोल्व कर रहा हूँ। मैंने यहाँ पे बोला कि आर अजम्पशन इज रॉन्ग, कि अजम्पशन क्या था कि three plus two under root five जो है वो क्या है, एक रेशनल नंबर है। ओके, सो जब अजम्पशन रॉन्ग हो गया तो हम क्या बोलेंगे, hence three plus two under root five is an irrational number. ठीक है, तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं और फाइनली हमने बता दिया कि three plus two under root five जो है वो क्या है, एक इरेशनल नंबर है। ठीक है, अब देखो इसके जैसे सिमिलर क्वेश्चंस क्या-क्या बन सकते हैं, इसमें कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं। मैथ्स है, मैथ्स में कोई भी नंबर पॉसिबल हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे प्लस में हो या माइनस में हो तो पूरी प्रोसेस सेम रहेगी। ठीक है, सेम ही रहेगा, बस जहाँ पे three plus two under root five हो या कुछ और नंबर हो तो उसको हमें क्या करना है, रिप्लेस करते जाना, बाकी लैंग्वेज एकदम सेम रहने वाली है। ठीक है, जैसे यहाँ पे three plus two under root five था, यहाँ पे three minus two under root five, ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है, है ना। क्वेश्चन बनाने में तो कुछ भी बन सकता है। यहाँ पे, अ, three, अ, plus three under root five, इस तरीके से कोई भी क्वेश्चन बन सकता है। लेकिन अगर इस तरीके का क्वेश्चन है तो उसकी जो लैंग्वेज है वो ऐसी होनी चाहिए, इस तरीके से कंप्लीट आंसर हमें वहाँ पे राइट करना है। ठीक है, तो आई होप ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि और इससे क्वेश्चन क्या बन सकते हैं। ओके, सो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है एक, अ, question number third, prove that seven under root five is irrational. तो देखो जैसे मैंने बताया कि इस एक्सरसाइज में लगभग सभी क्वेश्चंस की जो लैंग्वेज है ना वो सेम रहने वाली है। ठीक है, तो जब लैंग्वेज सेम है तो क्वेश्चन कैसा भी आ जाए हमें उसको, अ, कंसिडर करना है, हमें उसका कॉन्ट्राडिक्शन करना है। जैसे इरेशनल बोला है तो हम उसको क्या बोल देंगे कि वो एक रेशनल नंबर है। ठीक है, सो इसमें भी सम, सेम वैसा ही हम करने वाले हैं। सो हम बोलेंगे let us assume that that seven under root five is a rational number, irrational नहीं रैशनल नंबर। ठीक है, seven under root five is again rational number, ये हमने ऐसा कंसिडर कर लिया। तो अब देखो भाई फिर से we can say that, या we can write भी लिख सकते हैं यहाँ पे, ऐसा कुछ नहीं है ना, अपनी अपनी लैंग्वेज होती है। So we can say that या वी कैन राइट दैट या वी हैव, ऐसा भी हम लिख सकते हैं। So seven under root five equals to P upon Q, seven under root five equals to P upon Q. फिर से वही इसकी condition where P and Q are coprimes and Q should not be equal to zero. ये पूरी डेफिनेशन और, अ, सॉरी पूरी कंडीशन हमें वहाँ पे हमेशा लिखनी है। अगर ये कंडीशंस नहीं लिखोगे तो वहाँ पे मार्क्स हमारे कट हो जाएँगे, ठीक है। तो जब भी आप किसी रेशनल नंबर को लिखते हो तो उसके साथ उसकी कंडीशन हमें लिखना ज़रूरी होता है, कंसिडर, अ, जो उसकी कंडीशन होती है वो हमें दिखाना ज़रूरी होता है, ठीक है। देखो seven under root five equals to P upon Q, फिर से इसमें देखो यहाँ से अब हमें इसमें क्रॉस मल्टीप्लाई ऐसे नहीं करना है, हम क्या करेंगे यहाँ पे जो सेवन है इसको इधर सेंड कर देंगे, ठीक है। So under root five equals to P upon seven Q, okay, ऐसा हम लिख सकते हैं P upon seven Q, okay. तो ऐसा लिख दिया मैंने, तो इससे क्या कोई चेंजेस आया होगा? देखो पी अपॉन क्यू है, मान लो पी जो है वो थ्री है और क्यू जो है वो फोर है, तो थ्री अपॉन फोर एक रेशनल नंबर होता है। अब मैंने क्या किया, जैसे यहाँ पे बताता हूँ मैं, थ्री अपॉन फोर एक रेशनल नंबर था, ठीक है। अब मैंने क्या किया, इसको three upon four into seven कर दिया, तो कितना आया थ्री अपॉन ट्वेंटी एट, ठीक है। तो क्या बताओ अभी ये कोई एक रेशनल नंबर है क्या? यस, अभी ये क्या है हमारे पास, एक रेशनल नंबर है, ठीक है। सो यहाँ पे मैंने क्या किया, पी अपॉन क्यू जो था वो एक रेशनल नंबर था, उसको वन अपॉन सेवन से मल्टीप्लाई कर दिया, तो अब भी तो ये रेशनल नंबर ही है, ठीक है। ये रेशनल है और रूट फाइव फिर से हमें पता है कि ये इरेशनल नंबर होता है। हाँ, कि यहाँ पे देखो क्वेश्चन में गिवन होगा, अगर नहीं भी गिवन है ना तब भी हमें ऐसे ही करना है कि रूट फाइव जो है वो इरेशनल नंबर है, ऐसा अगर गिवन है मतलब कंसिडर करना है तब भी ठीक है, नहीं करना हो तब भी ठीक है। हम हमेशा मान के चलेंगे कि रूट फाइव जो है वो क्या है, एक इरेशनल नंबर, जब तक कि जैसे फर्स्ट क्वेश्चन था वैसा क्वेश्चन ना आ जाए, जैसे रूट फाइव जो है वो इरेशनल है इसको प्रूव करो, रूट टू जो है वो इरेशनल है इसको प्रूव करो, रूट थ्री जो है वो इरेशनल है इसको प्रूव करो, है ना। जब तक ऐसे क्वेश्चन नहीं आ जाते तब तक हमें हमेशा कंसिडर करना है, जैसे ऐसे क्वेश्चन आ जाए या पिछले क्वेश्चन में जैसे बात हुई थी three plus two under root five वैसे क्वेश्चन आ जाए, तो उन सब में रूट फाइव जो होता है, रूट टू जो होता है, रूट थ्री जो होता है, उन सबको हमें ऑटोमेटिक, अ, इरेशनल नंबर ही कंसिडर करना है, ठीक है। सो यहाँ पे देखो रूट फाइव जो है ये इरेशनल नंबर होगा और ये वाला जो नंबर होगा वो एक रेशनल नंबर होगा, ठीक है। So here P upon seven Q is a rational number but under root five is an irrational number.
ओके, तो जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने बात की थी कि एक रेशनल नंबर होगा और एक इरेशनल नंबर होगा, तो ये दोनों कभी भी इक्वल नहीं हो सकते, रेशनल और इरेशनल इक्वल नहीं हो सकते। तो ये वाली रेशनल है, ये वाला इरेशनल है, तो ये दोनों इक्वल नहीं हो सकते। Therefore our assumption is wrong, therefore our assumption is, is wrong. Assumption क्या थी हमारी कि सेवन अंडर रूट फाइव जो है वो एक रेशनल नंबर है, ठीक है। तो ये अजम्पशन क्या होगी हमारी, रॉन्ग होगी। तो सेवन अंडर रूट फाइव अगर रेशनल नहीं है तो क्या है फिर, इरेशनल है। Hence seven under root five, seven under root five is an irrational number, ठीक है। तो ये हो गया इस क्वेश्चन का कंप्लीट सॉल्यूशन। ये एक्स्ट्रा में था, ये हमें नहीं करना है, ठीक है, वो एग्जांपल के लिए समझाया था। तो ये इसका कंप्लीट सॉल्यूशन है। इस तरीके से हमें एग्जाम में हमारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन करके आना है, तो हमारे मार्क्स जो होंगे वो पूरे मार्क्स हमें मिलेंगे। और ये कंडीशन का जरूर ध्यान रखना है। बहुत बार हम क्या करते हैं, जब क्वेश्चन तो पूरा सोल्व करके आ जाते हैं बट ये कंडीशन नहीं लिखते हैं, तो इस कंडीशन की वजह से भी हमारे मार्क्स जो होते हैं वो कट हो जाते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का सब ध्यान रखेंगे और इस तरीके से अच्छे से आंसर जो है वो हम लिख के आएंगे, ठीक है। और इसके जैसे भी कुछ क्वेश्चन हो सकते हैं, जैसे सेवन अंडर रूट फाइव है, है ना, जैसे मैंने सभी क्वेश्चंस में बताया, तो यहाँ पे three under root five, three under root two, इस तरीके से फोर अंडर रूट सेवन, इस तरीके से कुछ भी क्वेश्चन बन सकता है। तो ऐसे क्वेश्चन जब भी आएंगे, इस पैटर्न के जब भी क्वेश्चन आएंगे, तो ये हमारा सॉल्यूशन होना चाहिए, ठीक है। अगर हम इस तरीके से सॉल्यूशन करके आएंगे तो हमारे मार्क्स जो है पूरे आएंगे, ठीक है। तो I hope ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ हमारी Exercise 1.2 जो है वो फिनिश होती है और इसमें जितने भी क्वेश्चन थे हमने कर लिए। एक क्वेश्चन और होता है, देखो वो भी देख लेते हैं कि one upon under root two, इस तरीके के क्वेश्चन है, तो उसमें भी हमें ऐसा ही करना है। यहाँ पे one upon under root two लिखेंगे और इधर हम थोड़ा सा लिख के मैं बताता हूँ, ठीक है। मान लो हमें क्वेश्चन दिया गया है, ये अलग से है, एक्स्ट्रा में है, ठीक है, अलग से हमें क्वेश्चन दिया गया है। मान लो कि one upon under root two है और इसको हमें क्या करना है, इरेशनल प्रूव करना है। तो इसमें हम क्या करेंगे, one upon under root two जो है उसको हम पी अपॉन क्यू कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। हम मान लेंगे कि ये क्या है, एक रेशनल नंबर है। तो अगर रेशनल होगा तो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करना चाहिए। अब यहाँ से हमें इसको क्या करना है, बैलेंस करना है और हमारी लैंग्वेज बनानी है और इसको हमें इरेशनल प्रूव करना है, ठीक है। तो ये आप सबके लिए होमवर्क वाला क्वेश्चन है, इसको करना अच्छे से, अपने हिसाब से लैंग्वेज बनाना, और कोई भी अगर डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। इसके साथ ही हमारी Exercise 1.2 भी कंप्लीट हो जाती है। Okay, so मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम एक्सरसाइज, अ, नेक्स्ट जो एक्सरसाइज होगी उसके क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट चैप्टर्स जो होंगे उनके इंट्रोडक्शन को हम डिस्कस करेंगे और समझेंगे कि कैसे उनके क्या-क्या कॉन्सेप्ट है, क्या-क्या बेसिक्स है। ठीक है, तब तक के लिए मस्त रहो, खुश रहो, क्योंकि खुश रह के जो भी हम चीज़ सीखते हैं वो हमें बहुत लंबे समय के लिए याद होती है। And stay connected with TopBoardAcademy. Thank you.